हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। GST में एक लेटेस्ट जजमेंट आया है। ये जजमेंट अपने आप में यूनिक है। यहाँ पर जो है फ्रॉड के केस लगाकर सेक्शन 74 में NOTICE ISSUE किए जा रहे हैं, ऑर्डर पास किए जा रहे हैं, प्रॉपर्टी को अटैचमेंट किया जा रहा है, डिमांड ऑर्डर निकाले जा रहे हैं। उनके लिए यहाँ पर काफी बड़ी रिलीफ मिली है। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, ध्यान से समझिएगा। इस तरह से आप इस केस में जो है अपने फैक्ट्स को लिंक कर पाएंगे। और दूसरा, जो यहाँ पर ऑनरेबल कोर्ट ने रिलीफ प्रोवाइड किया है वो क्या पॉइंट्स कंसिडर करते हुए प्रोवाइड की है, तो जब आप अपने लिए ऑर्डर के अगेंस्ट में अपील फाइल करेंगे उस केस में भी यहाँ पर आपकी काफी हेल्प होगी। ठीक है, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। ये अपने आप में काफी बड़ा जजमेंट है। ऑनरेबल कोर्ट ने यहाँ पर जो है प्रैक्टिकल इश्यूज को कंसिडर करते हुए जो है एसएससी को रिलीफ दी है। अब यहाँ पर जो है एसएससी ने पिटिशन फाइल की, उन्होंने कहा कि सर उनके अगेंस्ट में जो है डिमांड ऑर्डर पास हो गया DRC 07, और यहाँ पर जो है डिमांड ऑर्डर के साथ साथ अटैचमेंट का ऑर्डर भी पास हुआ। तो इन्होंने जो है जब ये ऑर्डर आया इसके अगेंस्ट में इन्होंने जो है अपील फाइल की, वहां पर जो है अपील भी इनकी रिजेक्ट हो गई। तो अपील में जो ऑर्डर आया उसके लिए भी यहाँ पर इन्होंने रिक्वेस्ट किया सर ये जो दोनों ऑर्डर आए हैं उनको यहाँ पर क्वैश कर दिया जाए। ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा, जब आप अपने NOTICE का Reply करें या कोई भी GST में अपील फाइल करने जाएं तो प्रॉपर फैक्ट्स के साथ ऑलरेडी जो जजमेंट्स आए हुए हैं, ऑनरेबल हाई कोर्ट्स के जजमेंट है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट है, उसके बाद जो उस सेक्शन में बात लिखी हुई है वो लॉस पॉइंट पर क्या कहता है वो भी आपको मेंशन करना है। आपको किस तरह से NOTICE का Reply करना है, किस तरह से अपील फाइल करनी है, उनके लिए स्पेसिफाइड फॉर्मेट्स वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएंगे। तो आप ध्यान रखें, जब भी आप अपने Reply को सबमिट कर रहे हो वो प्रॉपर फॉर्मेट के अंदर करें, अदरवाइज जो आपके सबमिशंस हैं वो रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। अब यहाँ पर जो है इस वाली रिट पिटीशन में जो दोनों ऑर्डर पास हुए हैं उनके लिए यहाँ पर क्वैश करने के लिए डिमांड की गई। और इस वाले केस में जो जजमेंट आया उसमें दोनों ऑर्डर क्वैश करने की बात की गई है और उसके साथ साथ जो अटैचमेंट का NOTICE है उसके लिए भी यहाँ पर रिक्वेस्ट की गई है कि सर उसको भी क्वैश किया जाए। पेटिशनर ने कहा कि उन्होंने अपनी रिटर्न जो है टाइमली सारी रिटर्न फाइल की, उनको ना तो उस इंटीमेशन का पता था, ना ही शोकॉज NOTICE का पता था और ना ही उन्होंने असेसमेंट ऑर्डर का पता था। ठीक है, उन्होंने यहाँ पर ये चीज लिखी है, लेकिन आप समझिए कि प्रॉपर जो है कम्युनिकेशन किया जाता है डिपार्टमेंट की तरफ से, जो भी आपके registered email ID mobile number होते हैं। तो यहाँ पर इस वाले केस में ये चीज और भी यहाँ से क्लियर दिख रही है कि हो सकता है कि जो एसएससी है उसके कॉन्टैक्ट डिटेल्स अपडेट ना हो, तो आप अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स को अपडेट रखें, क्योंकि अब डिपार्टमेंट की तरफ से जो क्रॉस फाइलिंग्स हो रही है उसमें क्लियरली कहा जा रहा है कि सर हमने GST पोर्टल पर ये अपलोड कर दिया डाटा, उसके साथ साथ इस पर्टिकुलर डेट पर कम्युनिकेट किया है एसएससी को, ईमेल आईडी पर कम्युनिकेट किया है, मैसेज में कम्युनिकेट किया है, उसके साथ साथ अब डिपार्टमेंट की तरफ से फिजिकल भी जा रहे हैं, फिजिकल NOTICE, फिजिकल ऑर्डर्स भी पास किए जा रहे हैं।
तो आप इस चीज को ध्यान रखें कि स्टार्टिंग में अभी जैसे स्टार्टिंग के केसेस आ रहे हैं तो हो सकता है यहाँ पर जो है रिलैक्सेशन मिल जाए, पर आगे चलकर ये वाले जो पॉइंट्स हैं कि हमें इंटीमेशन नहीं मिली है, हमारे पास असेसमेंट ऑर्डर नहीं था, तो आगे चलकर आपको इसमें प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने कहा कि जब तक हमें असेसमेंट यहाँ पर जो है असेसमेंट ऑर्डर हमारा हो गया, हमें जब तक अटैचमेंट का ऑर्डर हमारे पास नहीं आया, ठीक है, तब तक हमें इस चीज का पता ही नहीं लगा। हमारे पास जो अटैचमेंट के लिए पहले नोटिस आया, फिर उसके बाद जो है ऑर्डर पास हो गया। अब ऑर्डर जब कम्युनिकेट की हुआ दिसंबर में, जब हमें ये सारी चीजें यहाँ पर पता चली, ऐसा यहाँ पर पेटिशनर ने कहा। उससे पहले उन्होंने यहाँ पर जो है क्वेस्ट करने के लिए बात की है कि सर ये जो ऑर्डर पास किए गए हैं उनको क्वेस्ट कर दिया जाए, वो ऑर्डर की डेट सब चीज यहाँ पर लिखी गई है। उसके अलावा जो है यहाँ पर सेकंड चीज इन्होंने क्या कही कि जब उनको अटैचमेंट का पता चला कि उनके यहाँ पर जो है, अब यहाँ पर ये चीज नहीं लिखी हुई कि अटैचमेंट जो है किस चीज की हुई है, ठीक है, प्रॉपर्टी अटैचमेंट्स भी हो सकती है या किसी बैंक अकाउंट्स की अटैचमेंट भी हो सकती है। The petitioner issues a letter dated this. उसके बाद जो है पेटिशनर ने रेक्टिफिकेशन वाला राइट जो है वो अवेल किया। रेक्टिफिकेशन के राइट्स हैं, उसके लिए भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। आपके पास दो राइट्स होते हैं जब आपके अगेंस्ट में ऑर्डर पास हो जाता है, एक तो अपील फाइल करने वाला और दूसरा रेक्टिफिकेशन। उनके लिए दोनों के लिए अलग अलग सेक्शन है। रेक्टिफिकेशन जो है इस ग्राउंड पे होती है कि अपेरेंटली मिस्टेक ऑन रिकॉर्ड्स, कि जो ऑर्डर पास हुआ है उसमें जो है अपेरेंट मिस्टेक है। इसी ग्राउंड को लेते हुए इन्होंने जो है यहाँ पर तीन तारीख को, तीन जनवरी 2024 को इन्होंने जो है ये रेक्टिफिकेशन की एप्लीकेशन फाइल की कि सर यहाँ पर ऐसा लगता है कि जो आपकी तरफ से ऑर्डर पास हुए हैं उसमें कोई एरर है और यहाँ पर जो है कोई भी टैक्स ड्यूज उनकी तरफ से नहीं है, क्योंकि उन्होंने कहा कि हमने तो प्रॉपर रिटर्न फाइल की हुई है, सब कुछ ओके है। उससे पहले उन्होंने शोकॉज नोटिस और असेसमेंट ऑर्डर के लिए भी मना किया, उनको रिसीव नहीं हुए या उन्होंने उन्हें कम्युनिकेट नहीं हुए, बस उनको तो अटैचमेंट ऑर्डर मिला, ठीक है। अब उसके बाद जो है यहाँ पर पेटिशनर की तरफ से लर्न काउंसिल है, उन्होंने जो ऑर्डर्स हैं उनको चैलेंज किया, वो भी मल्टीपल ग्राउंड पे। पहला ग्राउंड समझिएगा, ये आपकी काफी हेल्प करेगा। उन्होंने पहले ग्राउंड में कहा कि सर सेक्शन 74 में ये चीज लिखी हुई है कि जब सामने वाले पर्सन कोई फ्रॉड, विलफुल मिसस्टेटमेंट या सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स करेंगे, वो आईटीसी के रिगार्ड में हो सकती है या फिर टैक्स कम भरा या फिर आपने लायबिलिटी कम जमा की, इसमें सब चीजें लिखी हुई हैं। यहाँ पर ये चीजें इन्वॉल्व होती हैं, फ्रॉड, विलफुल मिसस्टेटमेंट और सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स, वहां 74 लगता है, अदरवाइज 73 लगता है। इनमें पेनल्टीज का भी डिफरेंस है, तो उस चीज का फर्क आता है। यहाँ पर पेनल्टी जो है हैवी पेनल्टी यहाँ पर इन्वॉल्व रहती है, बाकी टैक्स और इंटरेस्ट तो आपको जमा करना ही पड़ेगा। तो उन्होंने कहा कि सर पहला जो ग्राउंड ये है हमारा यहाँ पर कि हम जो ये ऑर्डर्स जो पास हुए हैं उनको हम चैलेंज कर रहे हैं, पहला ग्राउंड ये है कि सेक्शन 74 की जो कंडीशंस है वो सारी की सारी सेटिस्फाई नहीं हो रही है, क्योंकि कोई एलिगेशन ही नहीं लगाई गई है फ्रॉड की, विलफुल मिसस्टेटमेंट की, सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स की, ठीक है।
सेकंड ग्राउंड क्या है उनका चैलेंज करने का कि जो ऑर्डर पास हुआ है उसमें कोई रीजनिंग प्रोवाइड नहीं की गई है। रीजनिंग का मतलब है कि वो स्पीकिंग ऑर्डर पास नहीं हुआ है कि किस पॉइंट के बेस पर यहाँ पर फ्रॉड माना जा रहा है, उस जो भी एक्टिविटीज है उनको कैसे यहाँ पर फ्रॉड कंसीडर किया जा रहा है। उसके बाद जो है पेटिशनर की तरफ से लर्न काउंसिल है, उन्होंने यहाँ पर स्क्रीन शॉट भी सबमिट किए जीएसटी पोर्टल के। उन्होंने कहा कि जी हमारा तो GSTR 1 3B बिल्कुल मैच है और इसमें तो कोई भी डिफरेंस नहीं, इसमें GSTR 1 3B का कुछ पॉइंट यहाँ पर उठाया गया हो। फिर उसके बाद उन्होंने ये भी सबमिट किया कि हम जो है 10% जो भी डिस्प्यूटेड डिमांड है उसका 10% जमा करने के लिए यहाँ पर रेडी हैं, अगर असेसिंग ऑफिसर हमें जो है अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं तो। अब उसके बाद जो है जो गवर्नमेंट की तरफ से लर्न काउंसिल है उन्होंने नोटिस को एक्सेप्ट किया। उसके बाद उन्होंने सबमिट किया कि सर हमने इनको प्रॉपर अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की थी, मतलब जीएसटी डिपार्टमेंट की तरफ से प्रॉपर अपॉर्चुनिटी दी गई थी, इनको इंटीमेशन भी भेजे गए हैं, शोकॉज नोटिस भी भेजे गए हैं, पर्सनल हियरिंग भी को ऑफर की गई है। तो यहाँ पर जो है प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के वायलेशन का क्वेश्चन ही नहीं आता है। उन्होंने कहा कि यहाँ पर प्रिंसिपल जो है नेचुरल जस्टिस के, तो उनको कोई भी तरीके से वायलेट नहीं किया गया है, इसीलिए उन्होंने ऑनरेबल कोर्ट से रिक्वेस्ट की कि सर यहाँ पर ये रिट पिटिशन सस्टेन नहीं करनी चाहिए। अब उसके बाद समझिएगा, the impugned assessment order refers to the intimation dated, जो इम्पंज ऑर्डर है उसमें जो है इंटीमेशन, जो असेसमेंट ऑर्डर था उसमें इंटीमेशन की डेट लिखी हुई थी, शोकॉज नोटिस की भी डेट लिखी हुई थी, और यहाँ पर जो रिकॉर्ड्स हैं उसमें पेटिशनर ने कोई भी कंप्लायंस नहीं किए विद द टैक्स डिमांड और फाइल एनी ऑब्जेक्शन। का ये कहना था कि जो पेटिशनर है उन्होंने जो है कोई भी ऑब्जेक्शन फाइल नहीं किए और ना ही जो डिमांड थी उनके अगेंस्ट में कोई भी ऐसे रिप्लाई सबमिट नहीं किए। In these circumstances it can not be said that an opportunity was not provided. तो इस सिचुएशन में ये नहीं कहा जा सकता कि डिपार्टमेंट की तरफ से उनको कोई अपॉर्चुनिटी नहीं दी गई कि वो अपने टैक्स डिमांड को रिस्पॉन्ड करें। On the examining of the assessment order the show cause notice which is preceded, जो शोकॉज नोटिस पहले भेजे गए थे असेसमेंट ऑर्डर से, however it is noticeable that the impugned order is unreasoned. उसमें ये भी चीज कंसीडर की गई है कि सेक्शन 74 के जो कंडीशन है उसको सेटिस्फाई नहीं किया गया और दूसरा जो ऑर्डर है, जो ऑर्डर पास किए गए हैं वो अनरीजन्ड है। For the these reasons the order impugned therein warrant interference. इसीलिए ऑनरेबल कोर्ट ने यहाँ पर ये जो ऑर्डर्स हैं उनको क्वैश कर दिया, सेटिस्फाइड कर दिया, लेकिन subject to 10% of disputed demand, कि वो 10% जो भी डिस्प्यूटेड डिमांड है उसकी 10% जो है वो जमा करेंगे विद इन 2 वीक्स। 2 हफ्ते का उनको टाइम दिया from the date of receipt of copy of this order, subject to a fulfilment of above condition.
ये जो 10 परसेंट जमा होने के बाद जो प्रॉपर ऑफिसर है उनको डायरेक्शन दी गई है कि वो फिर से इनको एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाए। तो देखिए, जहां पर काफी सारे ऐसे ऑर्डर पास हुए हैं जिसमें जब लास्ट डेट थी दिसंबर की, तो प्रॉपर ऑफिसर ने ये लिख के उसको पास किया कि हमने आपको दो बार रिमाइंडर भेजा, दो बार अपॉर्चुनिटी दी, फिर भी आपने इसको अवेल नहीं की। तो आप उस ऑर्डर में अपने लिए ग्राउंड्स जो है निकालेंगे। पहला ग्राउंड्स तो सबके लिए सेम आ रहा है कि जो ऑर्डर है वो स्पीकिंग ऑर्डर नहीं है, क्योंकि जितने आप केस देखेंगे, जितने सारे जजमेंट्स यहाँ पर आए हुए हैं, उन जजमेंट्स में भी ऑनरेबल कोर्ट ने इस पॉइंट पर फेवर दिया है कि जो ऑर्डर है वो स्पीकिंग ऑर्डर नहीं है। तो पहला तो सब में यूनिक हो गया कि वो तो सबके लिए अवेलेबल रहेगा ही रहेगा। दूसरा यहाँ पर पॉइंट आता है कि जिस भी सेक्शन में आपके अगेंस्ट में ऑर्डर पास किया गया है, आप उस सेक्शन को प्रॉपरली रीड करें, फिर उसमें से वो पॉइंट निकालें कि ऑर्डर में क्या मिस्टेक रह गई है या ऑर्डर में क्या पॉइंट्स मिस हो गए हैं प्रॉपर ऑफिसर से। जब आप वो पॉइंट्स अपने निकाल लेंगे, उस केस में जब आप नोटिस के रिप्लाई कर रहे हो या फिर अपील फाइल करने जा रहे हो, तो उस केस में आपको जेन्युइन तरीके से रिलीफ मिलेगी। ठीक है, अब यहाँ पर जो है ऑनरेबल कोर्ट ने, ध्यान से समझिए, ऑनरेबल कोर्ट ने यहाँ पर रिलैक्सेशन दे दी, जबकि ऑफिसर ने अपॉर्चुनिटी भी दी थी, लेकिन यहाँ पर दो पॉइंट पर केस जो है इनके फेवर में आया है। एक तो 74 के जो कंडीशंस हैं उसमें जो पॉइंट्स लिखे गए हैं वो प्रॉपरली फॉलो नहीं हुए हैं, क्योंकि जो ऑर्डर पास हुए हैं उसमें फ्रॉड या फिर मिस स्टेटमेंट या सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स के एलिगेशंस नहीं लगाए गए हैं। ठीक है, और दूसरा है कि स्पीकिंग ऑर्डर पास नहीं हुआ है। तो आप भी इस वाले जजमेंट का बेनिफिट ले सकते हैं। इसी टाइप के काफी सारे वीडियो जिसमें मैंने आपको ये चीज बताई है कि नोटिस के रिप्लाई आपको कैसे करने हैं, अपील कैसे फाइल करनी है, क्या पॉइंट्स का ध्यान रखना है। उसके साथ साथ जीएसटी के जो बेसिक फाइलिंग्स प्रोसेस है उसमें आपको क्या ऐसी मिस्टेक्स है जो नहीं करनी। रिसेंटली भी मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि जीएसटी में फटाफट से आपको ये चार काम ऐसे हैं जो कर लेने हैं ताकि आप इस साल के नोटिस से बच जाएं, क्योंकि मैचिंग आप ईयर के ईयर करके चलेंगे तब आपको कभी भी नोटिस नहीं आएगा, लेकिन एक साल का दूसरे साल में अगर आप लिंकिंग करके चलेंगे तो हो सकता है आपको नोटिस आ जाए। इस वाले जजमेंट के लिए जो पीडीएफ कॉपी है वो आप ऑनरेबल कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना दी है जजमेंट्स की, काफी सारे जजमेंट्स अब यहाँ पर आ चुके हैं जो एसएससी के फेवर में आए हैं। कुछ ऐसे जजमेंट है जो एसएससी के फेवर में आकर डिपार्टमेंट के फेवर में आए हैं, तो आपको वो पॉइंट्स भी ध्यान रखने हैं कि ऐसे क्या पॉइंट्स हैं जो कि डिपार्टमेंट की तरफ से रेज किए गए हैं। तो आप अपने जब रिप्लाई तैयार कर रहे हो या फिर आप अपील फाइल करने जा रहे हो तो आपको वो पॉइंट्स वहां पर नहीं लिखने हैं, वो पॉइंट्स आपको जो है सेव करके रखने हैं। ठीक है, तो जो भी फेवरेबल जजमेंट्स है आप उनका यूज कीजिए, इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। ये अपने आप में एक यूनिक जजमेंट है क्योंकि इसमें दो ऐसे पॉइंट्स, दो ग्राउंड्स आपको मिले हैं जो आपकी काफी हेल्प करेंगे। चैनल का जो पर्पज है फुली एजुकेशनल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, वीडियो जरूर देखें। ये वीडियो देखने के लिए thank you.